कुछ एड़ी साइड गाइस यह हमारे पी मसल्ट को हीट करता है बाइस है फिर पी को हीट करता है हाई एव्रिवान दिस इस माजद ली आज हमारे साथ है अनीग भाई जैसे कि आप देख रहे हैं कि बहुत स्कीनी बंदा है तो हमने आज बात करनी है वेट गेनिंग के उपर बिकास हर बंदे का एक गोल होता है या तो उसने वेट को लूस करना होता है या उसने वेट को गेन करना होता है तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो के कुमेंट्स और इंस्टा के उपर भी मैसिज कर रहे हैं कि हमें कोई वेट गेनिंग के रिलेटिड कुछ बताएं कोई वीडियो बनाएं तो इसलिए हमने सुचा है कि एक पूरी सीरीज तियार करते हैं आपको वेट गेंग जिसमें आपको वर्क आउट और इसके साथ आपको वेट को गेन करने के लिए हम आपके साथ डाइट प्लैन शेयर करेंगे वीकली बेस के उपर आप लोगों के साथ शेयरिंग की जाएगी तो पूरी दुनिया के अंदर हर बंदे का ये गोल होता है जैसा कि इस भाई का गोल है कि इसने वेट को गेन करना है मसल से ट्रेंथ बनानी है तो आज का जो वीडियो है उसके अंदर हम आपको ऐसे वर्क आउट बताएंगे जिससे आप इजिली अपना वेट को गेन कर सकत हैं तो आज लिए हमारा जो प्रेसिक वर्क आउट होगा आप लों के साथ शेयर किया जाएगा कि जब एक सटाइम जिम के अंदर आता है तो उसने किस तरह से अपना वर्क आउट स्टार्ट करना है तो चले आज आज आपके साथ ये वर्क आउट 취rictर करते हैं तो सब से पह 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 So, क्या करना है? 3 सेट हमने 10 की रेपटीशन के साफ पुशुप लिगा है जब भी हमने वर्काट स्टार्ट करना है इससे पहले और साल सल हम लोईर बॉड़ी को वाम अप करने के लिए हम क्या गरेके कि स्कॉर से बैंगी? चलेंगी बड़ बड़ देख आपकोड़ अपर बड़ी तो अपर दो तो वैस यह नहीं हमारी स्कॉर्ट बेसिक स्कॉर्ट जितने भी बिगनर्स हैं उनको यह दो एक्सरसाइज बहुत जरूरी हैं वर्गोट स्टार्ट करने से पहले आपने यह जरूर तीन-तीन सेट टैन की रेपेटिशन के साथ जरूर लगा है तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं बाइसर्ट का वर्गोट आज हम करेंगे एक बिगनर्स को किस तरह से वाइसर्ट का वर्गोट करना चाहिए और जिससे उसका साइज गें हो वो मसल गें कर सके तो सब से पहले हम करेंगे इसके standing position में dumbbells करने करेंगे जिसकी 8 की repetition रखेंगे चलेगी start करें वन वेरी गुड़ तोड़ा सा अगी की तरह मुझ पेने dumbbells बिलकुल straight होने चाहिए है आपको मतलब कि इसको बिलकुल बाहर की outside नहीं लेके जाना और ना ही आपने inside लेकाना है very good good 8 east side so guys यहाँ पर हम क्या करेंगे कि एक सेट जब हमारा complete हो जाएगा तो हमने एक से 1.5 मिनट बाड़ी को rest देनी है इसके बाद हमने क्या करना है second अपना set start करना है exercise दुआना से start करनी है इस दुरान क्या होगा weight के इस exercise के दुरान हमें rest एक से 1.5 मिनट देना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे हमारे muscle की recovery होगी और maximum आपके muscles को फाइदा होगा इसके आपने 3 set लगाने है और 8 की repetition आपने रखनी है और next exercise की तरफ चलते है next exercise होगी straight बार के साथ हम curl करेंगे और 8 की repetition रखेंगे same हम चलिए की start है one जादा उपर की तरफ नहीं लेकिता है two three एल्पो को छोड़ा आसा आगे की तरफ मून किया किने four five six seven one more one more eight रखो तो यह थी हमारी second exercise straight बार के साथ हम curl कर रहे थे और तीन set लगाने है हर set के बाद हमने क्या करता है एक से ड़ीट मिनिट rest देनी है अपने muscles को और इसके दुरान हमने eight repetition रखनी है each exercise यहाँ पे हमारी third exercise होगी seated hammer curl dumbbell के साथ हम करेंगे चलेंगी strike okay और उपर लेगा हो यह very good guys यह हमारे P muscles को hit करता है bicep पी को hit करता है so मैं यहाँ पर बताता चलूब आपको जितने भी skinny guy beginners है वह आपना muscles build करना जाते है bicep उनको चाहिए के तीन से चार exercise वह add करें और उसके तीन set और eight की repetition आप रखें ताके आपके muscles को ज्याद से ज्यादा rest में मिले और आपका muscles ज्याद से ज्यादा pump हो और एक और यहाँ पर बात बताता चलूँ कि आपने हर set के बाद कुशिच करनी है अपना weight gain करना है जो भी आप weight lift कर रहे हैं अगर आप तीन kg का dumbbell सब सबसे पहरे लगाते हैं तो second exercise में आपका five kg होना चाहिए इसके बाद आपका six kg या seven kg आपका dumbbells का weight होना चाहिए तो यहाँ पर हम चोटी exercise जो होगी number four exercise होगी spider curl with dumbbells के साथ चले जी position में very good आपने यहां पर कोशिश करनी है अपनी elbow को आपने log करना है आगे से lever को आपने movement करनी है और eight repetition रखनी है आपने बहुत effective exercise है बहुत ज्यादा आपका muscle pump होगा इसके साथ यह चार exercise आपने करनी है और इसके तीन set each exercise और eight की repetition आपने mind में रखना है और इस दुरान आपने rest देनी है एक से डेट मिनट की हर exercise हर एक set के बाद आपने rest देनी है और जब आपकी एक exercise के तीन set complete हो जाते हैं तो कोशिश करें आप दो मिनट की rest देनी है very good So guys यह था आज का हमारा bicep workout एक beginner को किस तरह अपना weight gain कर सकता है अपने muscle size को किस तरह build करना है आपने यह आपके साथ हमने शेयर किया आज का workout hopefully आपको बहुत यह अच्छा लगेगा तो आप हमारी next video जो आने वाली है वो भी जरूर देखिए किया अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो कारली आप subscribe जरूर करें मेरी motivation के लिए तो इंशाला आपके साथ सारी वीडियो हम share करेंगे और next video आपको हम diet भी बताएंगे कि weight gain आपने किस तरह करना है उसके दुराना आपको क्या-क्या खाना चाहिए तो चलें जी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ तब तक क अजासे दीए अलाफीज